आज हिंदू मुस्लिम संगठना के जो निखिल पवार, जमील क्रांति और दीगर उनके जो जिम्मेदारान हैं, इन्होंने जो है malegaon बार एसोसिएशन से आज राब्ता कायम किया और उन्होंने जो है ख्वाहिश जाहिर की कि malegaon बार एसोसिएशन ने जो मोहम्मद कैफ का जो इंतहाई जो कत्ल हुआ है उसमें malegaon बार एसोसिएशन जो स्टैंड लिया कि उस आरोपी की तरफ से जो है खड़ा नहीं होना है, फिरियादी की पुरजोर उन्होंने हिमायत की, अब फिरियादी की तरफ से खड़े हुए। तो इस मामले में उन्होंने कहा कि आप लोगों का जो कदम है काबिल सताइश है और हम आप लोगों की जो है सत्कार करना चाहते हैं। वो आए, हमने उनका इस्तकबाल किया, लेकिन हमने उनसे माजरत की कि हम जो है इस मामले में जो कोई इस्तकबाल जो है कबूल नहीं कर सकते, कोई सत्कार कबूल नहीं कर सकते, क्योंकि हम हमारा वकीलों का काम है लोगों को न्याय दिलाना, न्याय देना। उसके बाद जो है प्रोग्राम हुआ, हमने उनके कहा ठीक है आभार प्रोग्राम कर लेते हैं। एक आभार प्रोग्राम हुआ हिंदू मुस्लिम संगठना और malegaon बार एसोसिएशन की तवस्सुत से जो है आज malegaon बार एसोसिएशन में एक प्रोग्राम हुआ, जिसके अंदर जो है इन तमाम बातों को लेकर के हिंदू मुस्लिम संगठन के निखिल पवार, जमील क्रांति साहब और दीगर लोगों ने जो है जो कदम उठाया था बार एसोसिएशन ने, उसकी एक जो है फेवर में कुछ बातें कही और malegaon बार एसोसिएशन ने भी उनका जवाब देते हुए जो है वाज़ेह कर दिया कि वकील जो है ये न्याय देने के लिए, इंसाफ दिलाने के लिए, और जब कोई ऐसी संघटना हो जाती है इंसानियत के तौर पर जो है हम वकील भी पहले इंसान हैं, इसलिए मोहम्मद कैफ के साथ जो दिलसोज वाकया हुआ तो हमने जो है इसकी पुरजोर अंदाज में जो है मुखालफत की और मोहम्मद कैफ के फेवर में जो है एक यक तरफा खड़ा होकर के वो आरोपी के खिलाफ हमने जो है एक पुरजोर आवाज़ में जो है अपनी आवाज़ को बुलंद किया और एक मैसेज दी, मैसेज दिया कि ऐसे मामलात में बार एसोसिएशन जो है हमेशा जो है आरोपियों के खिलाफ में है और ऐसे मामलात में फिरियादी के साथ खड़े रह के हम उनको इंसाफ दिलाने की पूरी कोशिश करेंगे। ये जो सारा प्रोग्राम वो अच्छे माहौल में हुआ और उम्मीद जाहिर की गई इसमें कि हम बार एसोसिएशन के लोग जो है आगे भी ऐसे मामलात में जो है ऐसे जो घिनौना जो अपराध होता है हम उसकी पुरजोर अंदाज में मुखालफत करेंगे और ऐसे जो आरोपी हैं उसको किस तरीके से उनको कैफर किरदार तक पहुंचाया जाए और ऐसे रेयरेस्ट ऑफ रेयर मैटर में जो है किस तरीके से जो है आरोपी को फांसी की फांसी हो, इसके लिए हम अपना पूरा जो है कदम उठाएंगे। उसके लिए जो भी काम हो हम बार एसोसिएशन के लोग जो है मिल करके कोशिश करेंगे कि उसको फांसी की सजा हो और आगे भी ऐसे मामलात में जो है हम आरोपी के खिलाफ में और आरोपी के खिलाफ मुकम्मल अंदाज में जो है पुलिस अच्छी तहकीकात करे, अच्छी चार्जशीट तैयार करे और किसी तरीके से फेवरेबल कोई काम ना हो, ये भी देखने का हम काम करेंगे। और हम जो है जो मुस्लिम हिंदू मुस्लिम संगठन का जो ये कदम था कि उन्होंने हमारे malegaon बार एसोसिएशन के कदम का जो है उन्होंने जो है सताइश की, एतराफ़ किया, एतराफ़ कबूल किया उन्होंने। इस, इस ये बात के जो है हम जो उनको मुबारकबाद के पेश करते हैं और ऐसे अच्छा कदम उठाने वालों के लिए जब अगर समाज से ऐसे जो है संगठन आगे आएंगे तो हमको जिला मिलती है ऐसे काम करने के लिए। इसलिए हम आगे भी उम्मीद करते हैं कि जो malegaon के जो मुस्लिम हिंदू मुस्लिम संगठन के लोग जो आगे आए हैं वो इसी तरीके से आगे आते रहेंगे और समाज में जो, जो दुश्मन अनासिर है, जो ऐसे जो है गुनाह करने वाले लोग हैं, ऐसे लोगों का साथ न देते हुए फरियादी की तरफ से खड़ा होते रहेंगे तो हमारा यकीनन मुझको उम्मीद है कि समाज जो है ये गुनाह से मुक्त समाज होगा और एक अच्छे समाज की तरफ हम जो है गामज़न होंगे। और हमारा मालेगांव जो है जो मजहबी तफरीकों में बटा हुआ है इससे दूर होकर के संविधान की रक्षा करे, करेगा और हमारा मालेगांव जो है ये समाज ये जो है जो गुनाह मुक्त समाज होगा, ऐसी मैं पूरी उम्मीद जाहिर करता हूँ।